सीफूड किसे पसंद नहीं होता है? समंदर के किनारे रहने वाले लोगों के लिए सीफूड एक स्टेपल डाइट होती है। लेकिन क्या आप ये सोच सकते हैं कि इस सीफूड से दो देशों के बीच तनाव भी हो सकता है? डिप्लोमेटिक युद्ध शुरू हो सकता है, इंफॉर्मेशन वॉरफेयर शुरू हो सकता है। लेकिन यह हकीकत है, चीन और जापान जो वर्षों से एक दूसरे के जानी दुश्मन हैं, दोनों के बीच सीफूड को लेकर जबरदस्त विवाद खड़ा हो गया है, क्योंकि जापान अपना न्यूक्लियर वेस्ट Pacific Ocean में गिरा रहा है। ये वही जापान है जिसके नागासाकी और हिरोशिमा शहरों पर अमेरिका ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान एटम बम गिराए थे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज राजपूत और आप देख रहे हैं Final Assault, रक्षा, सुरक्षा, सामरिक मामलों और जियोपॉलिटिक्स पर आधारित देश का पहला डिजिटल प्लेटफॉर्म। पिछले एक हफ्ते से चीन में जापान की एंबेसी को लगातार धमकी भरे कॉल आ रहे हैं। जापान के दूतावास के खिलाफ चीनी लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, यानी कि चीनी नागरिक। पत्थरबाजी की जा रही है चीनी नागरिकों द्वारा जापान के दूतावास पर। घबराए जापान ने चीन में रह रहे अपने नागरिकों को सार्वजनिक स्थानों पर जापानी भाषा बोलने पर रोक लगा दी है, ताकि उनकी आवाज़ से चीनी लोग उन्हें पहचान ना लें और नुकसान ना पहुंचा दें। इतना ही नहीं, जापान के शहर फुकुशिमा में भी चीन से गाली गलौज वाले फ़ोन लगातार आ रहे हैं। गुस्साए जापान ने टोक्यो से चीन के राजदूत को तलब कर अपना विरोध जताया है। ऐसे में दोनों देशों में जबरदस्त टकराव पैदा हो गया है। दोनों देशों के बीच में ईस्ट चाइना सी में सेंकाकू आइलैंड को लेकर पिछले सत्तर अस्सी सालों से विवाद पहले से ही जारी है। लेकिन मौजूदा विवाद सीफूड और पर्यावरण को दूषित करने से जुड़ा है। चीन और जापान के बीच टकराव का कारण बना है सीफूड। दरअसल जापान का सीफूड बड़ी मात्रा में चीन और हांगकांग एक्सपोर्ट किया जाता है, लेकिन चीन ने अब जापान के सीफूड को अपने देश में पूरी तरह बैन कर दिया है। इसका कारण यह है कि जापान ने अपने Fukushima nuclear plant का वेस्ट वाटर यानी पानी Pacific Ocean प्रशांत महासागर में बहाना शुरू कर दिया है। और अब जापान ऐसा क्यों कर रहा है? दरअसल वर्ष 2011 में जापान में एक बड़ा भूकंप और सुनामी यानी साइक्लोन आया था। इस प्राकृतिक आपदा से जापान में जबरदस्त तबाही आई थी। करीब 20,000 लोगों की मौत हुई थी और हजारों की संख्या में लोग घायल हो गए थे या फिर लापता हो गए थे। शहर के शहर बर्बाद हो गए थे। आर्थिक तौर से भी जापान को बड़ी क्षति हुई थी। उसी दौरान जापान के पूर्वी तट पर बने Fukushima nuclear plant में भी तबाही आई थी, जिसके कारण प्लांट के फ्यूल रोड खराब होकर बेहद गर्म हो गए थे। तभी से प्लांट को संचालित करने वाली कंपनी इन फ्यूल रोड्स को ठंडा करने के लिए सैकड़ों मीट्रिक टन पानी इन रोड्स पर इन रोड्स पर डालती है, फ्यूल रोड्स पर। इससे जो पानी इन रोड्स पर डाला जाता है वो न्यूक्लियर कंटेमिनेटेड यानी परमाणु दूषित हो जाता है।
टोक्यो इलेक्ट्रिक पावर यानी टेपको नाम की ये कंपनी इस दूषित पानी को प्लांट में ही तब से ही इकट्ठा करती आ रही थी, यानी कि 2011 से। कंपनी का दावा है कि इस दूषित पानी को साफ करने के लिए समंदर के पानी के जरिए इसे फिल्टर किया जाता है, इस वेस्ट वाटर को। लेकिन इससे प्लांट में 350 मिलियन गैलन यानी 134 मिलियन टन पानी इकट्ठा हो गया है, जो करीब 1000 टैंकों में स्टोर किया गया है इसी प्लांट के अंदर फुकुशिमा। लेकिन अब इस पानी को रिलीज करने का वक्त आ गया है, यानी वक्त आ गया था। इस पानी को प्रशांत महासागर में रिलीज करने से पहले जापान की संबंधित अथॉरिटी और IAEA यानी इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी से जापान ने जरूरी मंजूरी ली थी, यानी कि इस प्लांट ने। IAEA का कहना है कि इस प्लांट में फिल्टर करने के बाद जो पानी बचा है उसमें रेडियो एक्टिव ट्रिटियम और कार्बन 14 जैसे तत्व थोड़ी मात्रा में मिल रहे हैं, लेकिन ये पानी अगर समंदर में मिल जाएगा तो इसके रेडियो एक्टिव तत्व भी खत्म हो जाएंगे। साथ ही फुकुशिमा प्लांट को जरूरी लाइसेंस देते हुए इसी एजेंसी ने यानी कि एटॉमिक एजेंसी ने यह भी कहा कि इस पानी से समंदर में रहने वाले जीव जंतुओं पर कोई खास असर नहीं पड़ेगा। साथ ही ये पूरा पानी यानी कि करीब 350 मिलियन गैलन पानी एक बार में समंदर में नहीं छोड़ा जा रहा है, ये अगले 30-40 सालों तक धीरे धीरे करके छोड़ा जाएगा। आ, पिछले हफ्ते को इस रिलीज का पहला चरण था और महज 7800 क्यूबिक पानी छोड़ा गया, जो करीब करीब 3 इंटरनेशनल स्विमिंग पूल के बराबर होता है। और ये पानी भी एक साथ नहीं छोड़ा गया है, ये 17 दिनों तक धीरे धीरे करके छोड़ा जा रहा है। लेकिन बस इसी से चीन तिल मिलाया हुआ है। चीन ने ऐसे में जापान से एक्सपोर्ट होने वाले सीफूड पर रोक लगा दी है, क्योंकि ये कंटेमिनेटेड वाटर समुद्र में जा रहा है, इसलिए सीफूड जो होगा वो कंटेमिनेटेड हो जाएगा, ये चीन का कहना है। क्योंकि चीन का आरोप है कि फुकुशिमा प्लांट से निकलने वाला वेस्ट वाटर जापान के करीब समंदर के सीफूड यानी फिश, प्रोन, क्रैब्स और दूसरे जीव जंतुओं को दूषित कर देगा, जैसे मैंने बताया। ऐसे सीफूड खाने से रेडियो एक्टिव एलिमेंट ह्यूमन बॉडी में दाखिल हो सकते हैं, जो इंसानों में बीमारी का कारण बन सकते हैं, चीन का कहना है। पिछले साल यानी 2022 में जापान ने 600 मिलियन डॉलर का सीफूड चीन को एक्सपोर्ट किया था। अगर इसमें हांगकांग को किए जाने वाला एक्सपोर्ट भी जोड़ दें तो ये फिगर कितनी पहुंच जाएगी, 1.1 बिलियन डॉलर। एनवायरनमेंट पॉल्यूशन के नाम पर चीन ने जापान के खिलाफ इंफो वॉर छेड़ दिया। उसकी मीडिया में रोजाना जापान के खिलाफ जो है इस तरह की खबरें आ रही हैं कि जापान ने Pacific Ocean को कंटेमिनेट कर दिया है। चीन का यहाँ तक दावा है कि ये न्यूक्लियर वेस्ट Pacific Ocean में गिराने से चीन की समुद्री सीमा तक भी पहुंच सकता है, जबकि ये पूर्वी तट पर है जापान के। चीन जहां इस विवाद को पर्यावरण से जोड़कर देख रहा है, जापान का आरोप है कि चीन इसे लेकर अपनी पुरानी रंजिश निकाल रहा है, यानी सेकेंड वर्ल्ड वॉर और सेंकाकू आइलैंड विवाद के चलते। इस विवाद में फार ईस्ट के दो और देश जुड़ गए हैं, नॉर्थ कोरिया, नॉर्थ कोरिया वही किम जोंग उन वाला नॉर्थ कोरिया, जो जापान के खिलाफ खड़ा हो गया है और दक्षिण कोरिया जापान के साथ है। हालांकि दक्षिण कोरिया में जापान के खिलाफ विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, लेकिन वहां की सरकार जापान के साथ खड़ी हुई है। दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति जो हैं और वहां के प्रधानमंत्री दोनों ने ही जापान के सीफूड को खाकर सभी तरह की चिंताओं को दूर करने की कोशिश की है और साथ ही कहा कि न्यूक्लियर कंटेमिनेटेड से, से आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। ये उनका मैसेज था। दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति ने अपने सेक्रेटरीट की कैंटीन में हफ्ते में एक दिन सीफूड सर्व करने का आदेश दिया है। लेकिन ये वही दक्षिण कोरिया है जिसकी जापान से चीन की तरह ही जापान से ऐतिहासिक अनबन रही है, क्योंकि बीसवीं सदी की शुरुआत में पूरा कोरियाई प्रायद्वीप जापान की कॉलोनी था और जापान ने कोरिया पर बेहद अत्याचार किए थे। लेकिन हाल के सालों में अमेरिका के बीच बचाव के चलते जापान और दक्षिण कोरिया ने हाथ मिला लिया है, क्योंकि दोनों ही यानी चीन और क्योंकि दोनों ही चीन और उत्तर कोरिया, किम जोंग उनका जो उत्तर कोरिया है, नॉर्थ कोरिया है, जापान और दक्षिण कोरिया इन दोनों देशों को एक बड़ा खतरा मानते हैं। चीन, जापान, दक्षिण कोरिया और अमेरिका के संबंधों और तकरार पर हाल ही में मैंने एक वीडियो अपलोड किया था। इस एपिसोड के आखिर में आपको उसका लिंक मिल जाएगा और आपको वो जरूर देखना चाहिए। जापान के प्रधानमंत्री, वापस लौटते हैं सीफूड पर, सीफूड विवाद पर। जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा ने भी अपने कैबिनेट के मंत्रियों के साथ सीफूड खाकर सभी तरह की शंकाओं को दूर करने की कोशिश की है, लेकिन चीन मानने को तैयार नहीं है, क्योंकि उसे जापान से अपनी पुरानी अदावत निकालनी है। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापान ने चीन पर पूरी तरह से कब्जा कर लिया था। अगस्त 1945 में जब अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पर एटम बम गिराए थे, उसके चलते ही जापान ने युद्ध में अपनी हार मानी थी और चीन से वापस लौट गया था। लेकिन चीन आज भी उस दौर को नहीं भूला है और जापान से दुश्मनी रखता है उन, उन वॉर क्राइम्स को लेकर, और उसी का नतीजा जो है ये सीफूड बैन और फुकुशिमा न्यूक्लियर प्लांट के वेस्ट वाटर का प्रशांत महासागर में रिलीज करने का चीन विरोध कर रहा है। दोस्तों, आज का वीडियो खत्म करने से पहले मैं ये भी जरूर बताना चाहूँगा कि ये वही चीन है जिसने दशकों तक क्लाइमेट चेंज से जुड़े नियम कानून नहीं माने थे। ये वही चीन है जहां से निकले कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया में हाल ही में तबाही मचाई थी। धन्यवाद। जय हिंद।